हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में आप देखने वाले हैं the all new Kia Sonet HTK plus और Tata Nexon XMS का कंपैरिजन। तो आज के वीडियो में देखने वाले हैं कि दोनों ही गाड़ियों में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं और क्या-क्या सिमिलरिटी है और कौन सी गाड़ी लेना आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, कौन सी गाड़ी में ज़्यादा features हैं, कौन सी गाड़ी की लुक अच्छी है, क्या कुछ इन दोनों गाड़ियों में डिफरेंस और सिमिलरिटीज़ है, उसके बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिए और भाई मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने भाई को अपना सपोर्ट देते रहिए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं HTK plus से। HTK plus में आपको हेलोजन हेडलैम्प्स दिए गए हैं, उसके बिल्कुल पास में टर्न इंडिकेटर्स दिए गए हैं और Nexon XMS में हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स दिए गए हैं। HTK plus में DRLs नहीं मिलते हैं, जबकि Nexon XMS में ट्रायो शेप में DRLs दिए गए हैं। HTK plus में फ्रंट में tiger nose grille piano black finish के साथ दी गई है और उसके नीचे क्रोम फिनिश का यूज किया गया है। XMS में फ्रंट ग्रिल पियानो ब्लैक के साथ दी गई है और उसके नीचे भी क्रोम फिनिश का यूज किया गया है। HTK plus में नीचे सिल्वर स्किड प्लेट दी गई है, लेकिन Nexon XMS में स्किड प्लेट नहीं दी गई और जो लोअर बम्पर है वो भी ब्लैक कलर में दिया गया है। HTK plus में आपको प्रोजेक्टर फॉग लैंप्स दिए गए हैं, लेकिन Nexon XMS में आपको फॉग लैंप्स नहीं दिए जाते हैं। ये है HTK plus की फ्रंट लुक और ये है Nexon XMS की फ्रंट लुक। दोनों ही गाड़ियां काफ़ी अच्छी फ्रंट लुक के साथ में हैं। HTK plus में 16 इंच के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में टायर्स मिलते हैं। ABS, EBD के साथ में काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग सिस्टम मिलती है। Nexon XMS में 16 इंची के स्टील रिम के साथ में और व्हील कवर के साथ में टायर्स मिलते हैं। ABS, EBD और ब्रेक असिस्ट के साथ में इस गाड़ी में भी काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग मिल जाती है। HTK plus में ब्लैक कलर की body kit, door sill cladding और 205 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। Tata Nexon में ब्लैक कलर की बॉडी किट, रब स्ट्रिप्स और 209 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। HTK plus में जो ORVMs हैं वो बॉडी कलर में दिए गए हैं और टर्न इंडिकेटर उन्हीं के ऊपर प्लेस किए गए हैं। XMS में ब्लैक कलर में आपको ORVMs मिलेंगे और टर्न इंडिकेटर उन्हीं के ऊपर मिलेंगे। HTK plus में जो ए पिलर है वो बॉडी कलर में मिलता है, जबकि Nexon XMS में वो ब्लैक फिनिश के साथ में मिलता है। HTK plus में रेन सेंसिंग वाइपर्स नहीं मिलते हैं, जबकि XMS में रेन सेंसिंग वाइपर्स मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में रूफ रेल्स मिल जाती हैं। HTK plus में आपको सनरूफ नहीं दी जाती है, लेकिन XMS में सनरूफ मिल जाती है। HTK plus में डोर हैंडल्स बॉडी कलर में दिए गए हैं, जबकि XMS में डोर हैंडल्स ब्लैक कलर में दिए जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में रियर में ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं। तो ये है overall side look HTK plus variant की और ये है overall look Nexon XMS की। HTK plus में आपको हेलोजन टेल लैंप्स मिलते हैं हार्ट बीट शेप में, जबकि Nexon XMS में आपको LED tail lamps मिलते हैं एक्स फैक्टर के साथ में। काफ़ी अच्छी लुक है दोनों ही गाड़ियों के टेल लैंप्स की। HTK plus variant में आपको रिवर्स कैमरा दिया जाता है, लेकिन Tata Nexon XMS में आपको रिवर्स कैमरा नहीं मिलता है। HTK plus में सिल्वर कलर की स्किड प्लेट दी गई है पीछे, जो कि काफ़ी अच्छी लुक देती है, लेकिन Nexon XMS में स्किड प्लेट नहीं दी गई है पीछे। HTK plus में आपको रियर में डिफोगर्स मिलते हैं और शार्क फिन एंटीना छत पे मिल जाता है, जबकि टाटा नेक्सॉन में डिफोगर्स नहीं मिलते और पावर एंटीना ही मिलता है। HTK plus में लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक बटन के साथ में चाबी मिल जाती है, जबकि टाटा नेक्सॉन में लॉक, अनलॉक और लाइट ऑन ऑफ बटन के साथ में चाबी मिलती है। आप रिमोट से इसकी लाइट ऑन ऑफ कर सकते हैं और रिमोट पे जो लाइट का बटन है उसको लॉन्ग प्रेस करने से आप इसका बूट भी खोल सकते हैं। तो HTK plus में चारों ही पावर विंडोज दी गई है, power adjustable, auto foldable ORVMs दिए गए हैं। Driver window one touch up down function के साथ दी गई है। सिल्वर फिनिश में door handles, speakers, umbrella holder, bottle holders दरवाजे पे दिए गए हैं। टाटा नेक्सॉन में भी चारों ही पावर विंडोज दी गई है, पावर एडजस्टेबल और ऑटो फोल्डेबल ORVMs दिए गए हैं। ब्लैक कलर में डोर हैंडल्स दिए गए हैं, स्पीकर्स, बोतल होल्डर्स दरवाजे पे दिए गए हैं। HTK plus में ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन दिया गया है। लेदर और फैब्रिक की मिक्स सीट दी गई है एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। टाटा नेक्सॉन में ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। फैब्रिक की सीट्स मिलती है आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ में। ये है HTK plus के डैशबोर्ड की लुक और ये है टाटा नेक्सॉन के डैशबोर्ड की लुक। तो दोनों ही गाड़ियों के डैशबोर्ड की जो लुक है काफ़ी अच्छी है। टाटा नेक्सॉन में सिल्वर फिनिश का कम यूज दिखता है, जबकि HTK plus में ज़्यादा दिखता है। HTK plus में सिल्वर फिनिश के साथ एसी वेंट्स दिए गए हैं। स्टीयरिंग पे सिल्वर फिनिश और पियानो ब्लैक फिनिश का यूज किया गया है। क्रूज कंट्रोल्स नहीं दिए गए, साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स दिए गए हैं। सिल्वर फिनिश के साथ में काफ़ी अच्छी स्टीयरिंग की शेप मिलती है। यहाँ पे इल्यूमिनेशन लाइट दी गई है एक्सएम में और ब्लैक फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं। पियानो ब्लैक फिनिश का यूज किया गया स्टीयरिंग के ऊपर। क्रूज कंट्रोल्स नहीं दिए गए, साउंड कंट्रोल्स और टेलीफोनिक कंट्रोल्स दिए गए हैं। डी शेप में इस गाड़ी में स्टीयरिंग दिया गया है। दोनों ही गाड़ियों में सेफ्टी के लिए ड्यूअल एयरबैग्स दिए गए हैं। तो ये है आपके सामने HTK plus का MID meter, RPM, fuel और टेम्परेचर, एनालॉग, बाकी जो सभी इंफॉर्मेशन है वो इस MID metre में डिजिटल दिख जाती हैं। और ये है आपके सामने Nexon XMS का MID metre जो कि फुली डिजिटल है और सब कुछ सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस गाड़ी में डिजिटल देखने को मिल जाती है। फीचर वाइज दोनों ही MIDs ऑलमोस्ट सेम आप कह सकते हैं। HTK plus में यहाँ पे 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है और सभी स्मार्ट कनेक्टिविटी से कनेक्ट हो सकता है। ऑक्स का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा स्टीरियो में। 4 स्पीकर और 2 ट्विटर के साथ ये सिस्टम इस गाड़ी में दिया गया है। जबकि XMS में आपको 2 डीन का इंडेस म्यूजिक सिस्टम मिलता है 4 स्पीकर के साथ में, जो कि ऑक्स और ब्लूटूथ, आईपोड वगैरह से कनेक्ट हो सकता है। ऑक्स का जो फंक्शन है वो इस गाड़ी में भी आपको नहीं मिलता है। HTK plus में आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। काफ़ी अच्छी डैशबोर्ड की लुक है, सिल्वर फिनिश के साथ में एसी वेंट्स दिए गए हैं। एक नए डिजाइन की लुक इस गाड़ी में आपको मिल जाती है। Nexon XMS में आपको मैनुअल एसी हीटर मिल जाते हैं, जिसके की कंट्रोल्स यहाँ सेंटर कंसोल पे दिए गए हैं। पियानो ब्लैक फिनिश के साथ में काफ़ी अच्छी centre console look XMS में भी आपको मिल जाती है। HTK plus में आपको फास्ट चार्जिंग का पॉइंट मिल जाता है, लेकिन XMS में आपको फास्ट चार्जिंग का पॉइंट नहीं मिलता है। HTK plus में आपको automatic, manual, DCT, IMT चारों तरह के ट्रांसमिशन मिल जाते हैं। ये गाड़ी डीजल और पेट्रोल दोनों तरह के वेरिएंट्स में आती है, जबकि Nexon XMS केवल मैनुअल वेरिएंट में आती है, पेट्रोल और डीजल दोनों में मिल जाती है। HTK plus में आपको कोई भी ड्राइव मोड नहीं मिलता है, जबकि Nexon XMS में आपको इको, स्पोर्ट और सिटी तीन तरह के ड्राइव मोड्स मिल जाते हैं। ये बहुत ही अच्छा फंक्शन इस गाड़ी का लगता है मुझे। HTK plus में फ्रंट में कप होल्डर्स मिल जाते हैं, स्टोरेज के साथ में ड्राइवर आर्मरेस्ट मिल जाता है, जबकि Nexon XMS में फ्रंट कप होल्डर्स तो मिलते हैं लेकिन आर्मरेस्ट नहीं मिलता है, थोड़ा सा स्टोरेज जरूर मिल जाता है सामान रखने के लिए। ये है HTK plus का ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट और ये है Nexon XMS का ग्लो बॉक्स कंपार्टमेंट। पैंथर की बैजिंग यहाँ आपको मिल जाती है। HTK plus में फिक्स ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं, जबकि Nexon XMS foldable grab handles मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में स्टीयरिंग को केवल टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं, टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट स्टीयरिंग में नहीं मिलती है। HTK plus में डुअल लाइट्स मिल जाती हैं और सनग्लासेस होल्डर मिल जाता है, लेकिन Nexon XMS में फ्रंट में सिंगल LED light दी गई है और सनग्लास होल्डर नहीं मिलता है। जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है Nexon XMS का, वो है ये सनरूफ। तो इस गाड़ी में आपको सनरूफ मिल जाती है, लेकिन HTK plus में सनरूफ आपको नहीं मिलती है दोस्तों। तो यही सबसे बड़ा इस गाड़ी का फीचर है जो कि इसके बाकी गाड़ियों से अलग करता है। HTK plus में रियर दरवाजे पे पावर विंडो के कंट्रोल, सिल्वर फिनिश के साथ में डोर हैंडल्स, स्पीकर्स, बोतल होल्डर्स दिए गए हैं। Nexon XMS में भी रियर दरवाजे पे पावर विंडो के कंट्रोल्स, ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स, सिल्वर फिनिश के ग्रिपर्स, स्पीकर्स और बोतल होल्डर्स दिए गए हैं। ये है रियर सीटिंग HTK plus की, देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लुक है, सिल्वर फिनिश का भी यूज़ दिखता है गाड़ी में। फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं, एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं दिए गए हैं। और ये है रियर सीटिंग Nexon XMS की, काफ़ी स्पेशियस गाड़ी ये भी लगती है। फैब्रिक की सीट्स दी गई हैं, एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं दिए गए हैं, फिक्स हेडरेस्ट दिए गए हैं। Rear parcel tray HTK plus में आपको मिल जाती है, Nexon XMS में रियर पार्सल ट्रे नहीं मिलती है। Rear AC vents, fast charging point और मोबाइल रखने की जगह HTK plus में दी गई है, लेकिन Nexon XMS में ये सब कुछ नहीं मिलता है। ये है HTK plus के डैशबोर्ड की लुक, देख सकते हैं सिल्वर फिनिश के साथ में काफ़ी अच्छी लुक है। और ये है Nexon XMS के डैशबोर्ड की लुक, डुअल टोन में बहुत ही अच्छी डैशबोर्ड की लुक है XMS में भी। HTK plus में तीन सौ बानवे लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। पंद्रह इंच का स्पेयर व्हील दिया गया है। बूट में आपको हैंगिंग हुक और ट्रंक लाइट नहीं मिलती है इस गाड़ी में। Nexon XMS भी 350 लीटर का बूट स्पेस दिया जाता है, पंद्रह इंच का स्पेयर व्हील दिया जाता है। हैंगिंग हुक्स और ट्रंक लाइट Nexon XMS में दी गई है। Sonet HTK ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी, सतासी बी एच पी, एक सौ पंद्रह एन एम टॉर्क और अठारह किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ आती है। इस गाड़ी में four cylinder M P I smart stream G one point two litre petrol engine use किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी पावर इस गाड़ी को दे देता है। XMS जो है वो ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी, एक सौ अठारह बी एच पी, एक सौ सत्तर एन एम टॉर्क और सत्रह किलोमीटर पर लीटर के एवरेज के साथ आती है।
इस गाड़ी में three cylinder M P F I Revotron turbocharged 1.2 litre petrol engine use किया गया है, जो कि अच्छी पावर इस गाड़ी को दे देता है। इसके अलावा एच टी के प्लस में एंटी थेफ्ट अलार्म मिल जाता है, impact sensing, auto door unlock मिल जाता है, जो कि नेक्सोन में नहीं मिलता है। लेकिन नेक्सोन में traction control, E S P, roll over mitigation, electronic brake prefill, brake disc weeping, hill assist जैसे features मिल जाते हैं, जो कि आपको एच टी के प्लस में नहीं मिलते हैं। अब बात करें प्राइसिंग की, तो sonet H T K plus petrol जो कि आठ लाख पैंतालीस हजार रुपए एक शोरूम और नौ लाख साठ हजार रुपए तक ऑन रोड आपको मिल जाती है गुड़गांव में, जबकि नेक्सोन xm s जो है वो आठ लाख छत्तीस हजार रुपये एक शोरूम और लगभग नौ लाख पचास हजार रुपये तक ऑन रोड आपको मिल जाती है गुड़गांव में। तो जो सोनेट एच टी के है वो थोड़ी सी महंगी है, आठ नौ हज़ार का जो फ़र्क है वो है दोस्तों। बाकी दोनों के प्राइसेस बिल्कुल सेम है और features वगैरह आपने देख लिए हैं। तो दोस्तों ये था Kia Sonet H T K plus और Tata Nexon XMS का छोटा सा comparison वीडियो और सिमिलरिटी वीडियो। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने भाई को अपना सपोर्ट देते रहिए। वीडियो के एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।